जय हिंद, जय भारत। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से MP Utkarsh यूट्यूब चैनल पर। रात के आठ बज चुके हैं दोस्तों, क्लास हमारी शुरू हो चुकी है और आज हम पढ़ने वाले हैं साउथ की नदियां PART 2, दक्षिण भारत की नदियां, ये भाग दो होगा। और सबका स्वागत है, गुड इवनिंग, नमस्कार। सभी लोग क्लास में जुड़िए। भारत माता की जय। पिछली क्लास में हमने साउथ इंडिया की नदियां जो बंगाल की खाड़ी में मिल रही हैं या मिलती हैं वो हमने अध्ययन किया, अच्छे से पढ़ा। हुगली, दामोदर, स्वर्णरेखा, ब्राह्मणी, महानदी, इसके बाद गोदावरी, फिर कृष्णा, उसके पश्चात हमने बात की पेन्नार की, kaveri, ठीक है, और वैगई। लेकिन आज के क्लास में दोस्तों महानदी, गोदावरी, कृष्णा और kaveri, इनकी सहायक नदियां हम पढ़ेंगे जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज आइए सीखने का प्रयास करेंगे इनकी सहायक नदियां। देखो भाई, एक बार मैं आपका रिवीजन करवा देता हूं सभी नदियों का, ठीक है। मुर्शिदाबाद एक जगह थी पश्चिम बंगाल में, वहां से गंगा नदी से एक नदी अलग हो रही थी, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटरी ऑफ गंगा, जिसका नाम था हुगली। तो पश्चिम बंगाल में गंगा की एक धारा गंगा से अलग होकर दक्षिण की ओर मुड़ जाती है, जिसे हुगली नदी कहा जाता है। अर्थात हुगली गंगा की वितरिका है। Hooghly is the distributary of Ganga. Hooghly नदी के तट पर पश्चिम बंगाल की राजधानी बसी है कोलकाता। तो कोलकाता हुगली के बाएं तट पर स्थित है। और हुगली की भी मैंने आपको तीन सहायक नदियां बताई थी, ठीक है। हुगली मतलब अगली, अगली कौन है? दामोदर। दामोदर ने लगाई हल्दी, तो उसका रूप नारायण जैसे हो गया, ठीक है। तो दामोदर, हल्दी, रूप नारायण, ये किसकी सहायक नदियां हैं? हुगली की। इसके पश्चात हमने देखा कि छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली तीन नदियां, सबसे पहले दामोदर, उसके बाद स्वर्णरेखा, उसके बाद दोस्तों ब्राह्मणी। तो छोटा नागपुर पठार से निकल के दामोदर नदी झारखंड से प्रवाहित होते हुए पश्चिम बंगाल में जाकर हुगली में समाहित हो जाती है। यह नदी भी भ्रंश घाटी में बहती है। आगे हम पढ़ेंगे कि narmada और ताप्ती नदियां भी भ्रंश घाटी में अर्थात रिफ्ट वैली में प्रवाहित होती हैं। उसी प्रकार दामोदर नदी भी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होते हुए पश्चिम बंगाल में जाकर हुगली में समाहित हो जाती है। दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक भी कहा जाता है। और भारत की पहली नदी घाटी परियोजना डीवीसी, दामोदर वैली कॉरपोरेशन, यानी कि दामोदर घाटी निगम भी दामोदर और उसकी सहायक नदियों पर है।
आगे हमने देखा कि छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली नदी का नाम है स्वर्ण रेखा। स्वर्ण रेखा नदी का प्रवाह तीन राज्यों में है, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। स्वर्ण रेखा नदी के तट पर झारखंड की राजधानी रांची और झारखंड का औद्योगिक शहर जमशेदपुर बसे हुए हैं। स्वर्ण रेखा नदी पर एक जलप्रपात भी हमने पढ़ा था झारखंड में, हुंडरू जलप्रपात। तो हुंडरू जलप्रपात ये स्वर्ण रेखा नदी पर है, झारखंड में स्थित है। आगे हम देखेंगे कि छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली नदी जिसका नाम है ब्राह्मणी। हालांकि छोटा नागपुर पठार से दो छोटी नदियां निकलती हैं, एक का नाम है दक्षिणी कोयल, एक का नाम है शंख। जब दोनों नदियां आपस में मिल जाती हैं तो निर्माण हो जाता है ब्राह्मणी का। ब्राह्मणी नदी का प्रवाह दो राज्यों में है, झारखंड और ओडिशा। ब्राह्मणी नदी को कई बार ओडिशा का शोक कह दिया जाता है, कई बार महानदी को भी ओडिशा का शोक कह दिया जाता है। ठीक है, ब्राह्मणी नदी के तट पर मैंने आपको बताया था कि स्टील सिटी है जिसका नाम है राउरकेला। राउरकेला स्टील सिटी जो कि ओडिशा में है, जर्मनी की सहायता से स्थापित किया गया था। तो राउरकेला ब्राह्मणी नदी के तट पर है। मैंने आपको बताया था सेकेंड फाइव ईयर प्लान में, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में भारत सरकार ने 1956 से 1961 के बीच कृषि कार्यों के साथ साथ उद्योगों पर भी जोर दिया था और भारत में तीन स्टील प्लांट खोले गए थे, दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में, भिलाई छत्तीसगढ़ में, राउरकेला ओडिशा में। दुर्गापुर ब्रिटेन की सहायता से, भिलाई रूस की सहायता से और राउरकेला जर्मनी की सहायता से स्थापित किया गया था। राउरकेला ब्राह्मणी नदी के तट पर है। इसके पश्चात हमने बात की दंडकारण्य पठार में एक पहाड़ी है जिसका नाम है सिहावा। सिहावा पहाड़ी से निकलने वाली नदी का नाम है महानदी और महानदी का प्रवाह दो राज्यों में है, सबसे पहले छत्तीसगढ़, उसके बाद ओडिशा। छत्तीसगढ़ में महानदी का जो बेसिन है, जो आसपास की उपजाऊ जमीन है, वो धान उत्पादन के लिए जानी जाती है, इसीलिए छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है। और सारी की सारी धान बहकर ओडिशा के कटक शहर के समीप जहां पर महानदी डेल्टा बनाती है, वो धान वहां पहुंच गई तो बन गई चावल। इसीलिए कटक में चावल अनुसंधान केंद्र आपको मिलेगा। साथियों, इसके बाद हम महानदी की आज सहायक नदियां भी पढ़ेंगे जो कि जरूरी है। उसके बाद हमने पढ़ा था त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी नासिक के समीप से निकलती है महाराष्ट्र से गोदावरी। गोदावरी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। इसे बूढ़ी गंगा, वृद्ध गंगा, ओल्ड गंगा या साउथ गंगा या दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। और ये नदी लगभग तीन राज्यों में बहती है, लेकिन मैंने आपको चार बता दिए थे। इसका अपवाह क्षेत्र छत्तीसगढ़ में भी है। तो महाराष्ट्र, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के राजमुंदरी में गोदावरी नदी अपना डेल्टा बनाती है। राजमुंदरी में है चावल, सॉरी राजमुंदरी में है तंबाकू अनुसंधान केंद्र, कटक में है चावल अनुसंधान केंद्र। इसके पश्चात दोस्तों महाबलेश्वर चोटी से निकलती है कृष्णा। कृष्णा का प्रवाह भी चार राज्यों में है, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में कृष्णा नदी अपना डेल्टा बनाती है। और दक्षिण भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है कृष्णा, जो कि भारत की तीसरी सबसे लंबी नदी भी है। फिर हमने बात की कर्नाटक में नंदी हिल्स से निकलने वाली पेन्नार नदी, कर्नाटक से निकल के आंध्र प्रदेश में ये अपना डेल्टा बनाती है। ब्रह्मगिरी चोटी कर्नाटक से निकलती है kaveri नदी। kaveri जल विवाद दो राज्यों के बीच है, कर्नाटक और तमिलनाडु, क्योंकि kaveri नदी का प्रवाह कर्नाटक और तमिलनाडु में ही है। kaveri पट्टना में एक जगह है, वहां पर ये नदी डेल्टा बनाती है, इसको ऐड कर लेना। वरुषनाथ पहाड़ी तमिलनाडु में है, तो वाह से वरुषनाथ, वाह से वैगई, और वैगई नदी वरुषनाथ पहाड़ी से निकल के पाक जल संधि, जो कि भारत और श्रीलंका के मध्य है, पाक स्ट्रेट में जाके मिल जाती है। और वैगई नदी के तट पर त्योहारों का शहर मदुरई स्थित है। ये मैंने आपको रिवीजन करवा दिया। और आज की क्लास में सबसे पहले हम देखेंगे कि <clears throat> पढ़ने क्या वाले हैं, ये बता देता हूं मैं आपको। आज हम पढ़ने वाले हैं महानदी, साथ ही साथ गोदावरी, कृष्णा, कृष्णा और kaveri. महानदी, गोदावरी, कृष्णा और kaveri, ये नदियां तो हमने पढ़ ली हैं, इनकी सहायक नदियां हम पढ़ेंगे, ट्रिब्यूटरीज, सहायक नदियां। ठीक है, तो बढ़िया से क्लास में जुड़िए, सबका स्वागत है भाई, गुड इवनिंग है सबको। ठीक है, चलिए यहां पर देखिए, तो इनकी सहायक नदियां हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं दोस्तों, यहां पर आप देखेंगे, देखो महानदी की सहायक नदी। महानदी कहां से निकलेगी? ये है पहाड़ी जिसका नाम है सिहावा। ठीक है, इस पहाड़ी का नाम क्या है? सिहावा। अच्छे से समझना क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं और क्वेश्चन गलत भी हो जाते हैं। सिहावा पहाड़ी छत्तीसगढ़, और यहीं से निकलेगी कौन सी नदी? तो ये वाली नदी जिसका नाम है महानदी। ठीक है, तो ये है महानदी। अब महानदी की जो सहायक नदी है, जो सहायक नदियां हैं वो कैसे याद करेंगे, ध्यान से यहां पर समझना। महानदी की सहायक नदियां ध्यान से देखो, तो यहां पर हमने नदी का नाम लिखा है महानदी। ठीक है, कैसे याद करेंगे? महानदी डेल्टा कहां बनाती है? महानदी डेल्टा बनाती है कटक शहर के समीप। तो यहां पर कौन सा शहर है? कटक। ठीक है, वही जहां पर चावल अनुसंधान केंद्र है। अब ध्यान से मेरी बात समझिएगा, कैसे याद करेंगे इसकी सहायक नदियां? देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी। ये तो आसान है, देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी। तो महानदी की सहायक महादेव से याद करो, महादेव से महानदी, और महादेव का एक नाम शिव भी है और भोलेनाथ भी कहते हैं, दोनों को एक साथ क्या बोलेंगे? शिवनाथ। तो देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी, और महानदी की सहायक नदी का नाम क्या लिख दिया हमने? शिवनाथ। तो शिवनाथ किसकी सहायक नदी है? महानदी की। ठीक है, और भगवान शिव मंद मंद हंसते भी रहते हैं, बहुत तेजी से नहीं हंसते, मंद मंद मुस्कुराते रहते हैं। ठीक है, तो ध्यान से यहां पर देख लो, हंसते रहते हैं देवता, हंस देव। ठीक है, तो शिव भगवान हंसते रहते हैं लेकिन मंद मंद, मंद मंद हंसते हैं भैया, इसीलिए नदी का नाम ही है मंद। ध्यान रखना, नदी का नाम क्या है? मंद। तो देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी, महानदी की सहायक शिवनाथ, हसदेव, मंद। और एक और सहायक नदी आपको बाएं तट की देखना पड़ेगा, जिस तरफ नदी बहती है उस तरफ मुंह कर लो और फिर देखो बायां हाथ उस तरफ है, तो ये बाएं तट की सहायक नदियां हैं जो बना रहा हूं, और नीचे होंगी दाएं तट की सहायक नदियां। बाएं तट की जो अंतिम सहायक नदी है उसका नाम है ईब। ईब नदी क्यों याद रहेगी आपको? क्योंकि ये बहुत जरूरी नदी है। और ईब नदी जहां पर, ये देखो, ईब नदी जहां पर महानदी से मिलती है, यहां पर बनता है भारत ही नहीं एशिया का सबसे लंबा बांध, जिसका नाम है हीराकुंड, हीराकुंड डैम। तो हीराकुंड डैम कहां बनता है? उड़ीसा में बनता है। उड़ीसा में संबलपुर जिला है, जब महानदी से आकर मिलती है ईब। ये बात ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। तो देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी, महानदी की सहायक शिवनाथ, हसदेव, मंद, ईब। ठीक है, अब भोलेनाथ के जो दोस्त यार हैं वो कौन है? भाई भूत प्रेत आपने सुना होगा, है ना, भूतों की टोली लेके चलते हैं। जो जानवर वानवर है छोटे मोटे सब इनके दोस्त हैं भोलेनाथ के। ठीक है, छोटे मोटे जानवर भी। तालाब में एक प्रकार का जीव पाया जाता है जो आपने देखा होगा तालाब नदी में कहीं, जो अगर चिपक जाता है तो फिर वो निकलता नहीं है। लीच बोलते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में कहते हैं जोंक। ठीक है, तो देवों में देव महादेव, ये सब दोस्त है महादेव के भाई। ठीक है, ये देखो, क्योंकि भगवान शिव को पशुपतिनाथ भी कहते हैं ना, तो सारे पशु पक्षी, जोंक, ध्यान रखना। और जोंक का छोटा भाई है ओंग, ये चिपक जाते हैं तो भैया खून निकाल लेते हैं ना। और जब तक इनमें मिट्टी का तेल ना डालो या फिर नमक ना डालो तब तक ये निकलते भी नहीं है। तो मिट्टी का तेल मतलब तेल, एक साथ बोलोगे याद हो जाएगा। जोंक ओंग तेल। तो देवों में देव महादेव, देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी। तो महानदी की सहायक शिवनाथ, हसदेव, मंद, ईब, ईब के पास हीराकुंड। जोंक ओंग तेल, एक दो बार बोलोगे अपने आप बनने लगेगा। देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी। तो महानदी की सहायक शिवनाथ, हसदेव, मंद, ईब, जोंक ओंग तेल। ठीक है, ध्यान रखना। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो रिवर है दोस्तों, उस नदी का नाम और वो नदी कहां से निकलती है? त्र्यंबकेश्वर। तो ये त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी है, ध्यान रखिएगा, त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी। और त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी नासिक के समीप है, जहां से नदी कौन सी निकलेगी दोस्तों? जहां से नदी निकलेगी ये वाली, और इस नदी का नाम क्या हो जाएगा? इस नदी का नाम है गोदावरी। इस नदी का नाम क्या है? गोदावरी, जो कि राजमुंदरी के समीप, जहां पर तंबाकू अनुसंधान केंद्र है, राजमुंदरी, राजमुंदरी के समीप डेल्टा बनाती है। तो मुख्य नदी का नाम क्या है दोस्तों? मुख्य नदी का नाम है गोदावरी। अब ध्यान से समझना आगे। तो गोदावरी की सहायक नदियों की बात करेंगे तो कैसे याद करेंगे? गोदावरी में लास्ट में आ रहा है री, वैसे भी राजमुंदरी गोदावरी, गोदावरी राजमुंदरी। तो इसकी सहायक नदियों में भी लगभग आपको रा मिलेगा, रा किसी भी प्रकार से मिल सकता है, ठीक है। जैसे इस नदी का नाम है पूर्णा, तो पूर्णा में रा है, ध्यान रखना। ये देखो रा, ये रकार की मात्रा आ गई ना, तो रा आ गया कि नहीं आ गया? इसी नदी को क्या बोलते हैं? गोदावरी को। गोदावरी को ही बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं गोदावरी को? गोदावरी को ही बोलते हैं साउथ गंगा, यानी कि दक्षिण की गंगा, ठीक है। अब इसकी सहायक नदी देखो, इसका नाम है वर्धा, तो वर्धा में भी क्या आ गया? रा आ गया। ये वाली नदी का नाम है दोस्तों वेन गंगा। क्या नाम है? वेन गंगा। अब वर्धा में तो रा आ रहा है, लेकिन वेन गंगा में रा नहीं आ रहा। इसका नाम है पेन गंगा। पेन गंगा में भी रा नहीं आ रहा, लेकिन गंगा तो आ रहा है ना। तो दक्षिण की गंगा कौन है? गोदावरी। तो दक्षिण की गंगा की ही सहायक नदियां होंगी ना, वेन गंगा पेन गंगा, यही तो ट्रिक है उसकी। दक्षिण की गंगा गोदावरी की सहायक नदियां वेन गंगा पेन गंगा। और जब ये नदियां आपस में मिल जाती है ना यहाँ पे, तो इस नदी का नाम हो जाता है प्राणहिता।
ध्यान से देखो क्या हो जाएगा, प्राणहिता। तो प्राणहिता आपने देखा कि जब वर्धा और वेनगंगा मिल जाती है तो नाम हो जाता है प्राणहिता, और इसी प्राणहिता में आकर मिल जाती है कौन सी, आप देखेंगे पेनगंगा। उसके बाद देखो इंद्रावती, ये जो नदी है ये किसकी सहायक है, गोदावरी की। इंद्रावती में भी रा आ रहा है, अच्छे से देखोगे तो इंद्रा रा आ गया ना। और फिर सबरी तो है ही, इस नदी का नाम क्या है, सबरी, इसमें तो री आ रहा है प्रॉपर, गोदावरी सबरी, ठीक है। इंद्रावती नदी पर दोस्तों आपको एक वाटरफॉल मिलेगा, एक वाटरफॉल इंद्रावती नदी पर, जिसका नाम है चित्रकूट, छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। क्या नाम है इसका, चित्रकूट जलप्रपात। चित्रकूट जलप्रपात को दोस्तों कहा जाता है भारत का न्याग्रा, न्याग्रा Of India. तो भारत का न्याग्रा कहा जाता है चित्रकूट वाटरफॉल को, छत्तीसगढ़ में है, मध्य प्रदेश मत लगा देना। और फिर इस तरफ की सहायक नदियां देखो, इस नदी का नाम है दोस्तों, ये जो नदी है इसका नाम है प्रवरा। तो प्रवरा में भी रा आ गया। प्रवरा के बाद दोस्तों दो नदियां और जान लो, ये और ये, ठीक है। एक का नाम है मंझीरा, प्रवरा मंझीरा, मंझीरा में भी रा आ गया। और मन्यार, तो मन्यार में भी क्या आ गया, रा आ गया। तो गोदावरी की लगभग सभी सहायक नदियों में रा आ रहा है, जिसमें रा नहीं आएगा उसमें गंगा आएगा, वेन गंगा, पेन गंगा, तो साउथ गंगा वैसे भी गोदावरी ही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पूर्णा में रा है, वर्धा में रा है, प्राण में भी लगभग रा है, इंद्रावती में भी रा है, सबरी में तो प्रॉपर री है, रा रा रा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इस मंजीरा नदी पर दोस्तों एक बनाया गया है आर्टिफिशियल लेक, कृत्रिम झील है, इसका नाम है निजाम सागर है, तेलंगाना में है निजाम सागर, हैदराबाद के पास ही है। तो निजाम सागर जो झील है ये आर्टिफिशियल लेक है, ध्यान रखिएगा, किस नदी पर है, मंजीरा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट रिवर जो कि निकलेगी कहां से, जो कि निकलेगी दोस्तों ये नदी कहां से, ये निकलेगी महाबलेश्वर चोटी, महाराष्ट्र, महाबलेश्वर, ठीक है, महाबलेश्वर। तो महाबलेश्वर चोटी महाराष्ट्र से निकल रही है कौन सी नदी, तो इस नदी का नाम है दोस्तों कृष्णा, ठीक है। और कृष्णा आगे बढ़ते हुए चार राज्यों से बहती है, आपको पता है चार राज्य कौन कौन से हैं। चार राज्यों में दोस्तों महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, ठीक है। विजयवाड़ा में ये नदी डेल्टा बनाती है। तो नदी का नाम क्या है? प्रमुख नदी का नाम क्या है? कृष्णा। नदी का नाम क्या हो जाएगा? तो भैया नदी का नाम है कृष्णा, ध्यान रखना। नदी का नाम क्या हो गया? तो नदी का नाम है कृष्णा। अब देखो कृष्णा की सहायक नदियां कैसे याद करेंगे? कृष्णा की सहायक नदियां याद करेंगे हम, ठीक है। कृष्णा की सहायक नदियां हम याद करेंगे कि जब महाभारत का युद्ध हुआ तो पांडव पांच थे लेकिन कौरव सौ थे। तो जब पांडवों के साथ कोई नहीं था तो कौन था? कृष्णा, ऐसे याद कर लो। और पांडवों में सबसे शक्तिशाली कौन था? भीम। तो जब भीम के साथ कोई नहीं था तो कौन था बताओ? ठीक है, देखो ध्यान समझना मेरी बात को। जब भीम के साथ कोई नहीं था तो कौन था? कृष्णा, है ना। तो भीम यानी कि भीमा, जब भीम के साथ कोई नहीं था मतलब कोई ना, तो कौन था? कृष्णा। देखो कितना आसान हुआ। तो भीमा और कोयना किसकी सहायक नदियां? कृष्णा की, क्योंकि जब भीम के साथ कोई नहीं था तो कौन था? कृष्णा। अब देखो कृष्णा नाम की मान लो एक मौसी है जो कहां रहती है? हैदराबाद में। तो कृष्णा मौसी, मौसी मतलब मूसी, तो मूसी कृष्णा की सहायक है। और इसी नदी के तट पर आपको क्या मिलेगा? इसी नदी के तट पर आपको मिलेगा हैदराबाद। तो मैंने कहा ना कृष्णा नाम की कौन है? मौसी, जो कहाँ रहती हैं? हैदराबाद में। तो हैदराबाद किस नदी के तट पर है आपसे पूछेगा तो आप क्या बोलेंगे? मूसी नदी के तट पर है हैदराबाद। इसी मूसी नदी पर आपको एक दिल के आकृति की झील मिलेगी, है ना, दिल के आकृति की झील, हार्ट शेप लेक, जिसका नाम है हुसैन सागर। हुसैन सागर, हुसैन सागर। तो हुसैन सागर जो झील है दोस्तों वो किस नदी पर है? मूसी नदी पर है। और हुसैन सागर भी आर्टिफिशियल लेक है, हैदराबाद में ही है। और इसमें गौतम बुद्ध की मूर्ति भी है। तो भारत की किस झील में गौतम बुद्ध की मूर्ति है? हुसैन सागर झील। तो मैंने लिख दिया बुद्धा स्टैचू, ठीक है। तो भीम के साथ कोई नहीं था तो कौन था? कृष्णा। कृष्णा नाम की मौसी है तो कहाँ रहती हैं? हैदराबाद में। तो मूसी नदी के तट पर हैदराबाद आपको मिलेगा। तो हैदराबाद किस नदी के तट पर है? हैदराबाद दोस्तों मूसी नदी के तट पर है। और इसी मूसी नदी पर हार्ट शेप लेक है हुसैन सागर, उसी में बुद्धा स्टैचू है, ठीक है। अब देखो कृष्ण भगवान की दो बहनें थी मान लो, ठीक है। एक का नाम था प्रभा, एक का नाम था आपको पता ही है सुभद्रा। कृष्ण बलभद्र सुभद्रा की रथ यात्रा भी निकलती है उड़ीसा में, पुरी में।
तो कृष्ण भगवान की दो बहनें, एक का नाम था प्रभा, एक का नाम था सुभद्रा। तो प्रभा नाम से जो भी सहायक नदी होगी वो किसकी सहायक नदी होगी? भाई बहन साथ में, कृष्णा की। और किसी नदी में सुभद्रा आएगा या भद्रा आएगा तो वो भी किसकी नदी होगी? कृष्णा की ही सहायक नदी होगी। जैसे प्रभा बहन है तो घाट प्रभा कृष्णा की सहायक, ठीक है। माल प्रभा किसकी सहायक? कृष्णा की सहायक। और सुभद्रा से हमको याद कर लेना है तुंगभद्रा। सुभद्रा से क्या याद करोगे? तुंगभद्रा। तो तुंगभद्रा भी किसकी सहायक नदी हो गई? तुंगभद्रा भी कृष्णा की सहायक नदी हो गई। बात समझ गए? अब देखो तुंगभद्रा नदी के तट पर आपने पढ़ा होगा विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी। हम्पी के स्मारक पचास रुपए के नोट में मिलते हैं। हम्पी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है कि नहीं? तो पचास रुपए के नोट में हम्पी के स्मारक हैं। सभी नोट के बारे में मैं आपको बता देता हूं। ट्रैक्टर और किसान मिलेगा आपको पांच रुपए के नोट में, दस रुपए के नोट में कोणार्क का सूर्य मंदिर, बीस रुपए के नोट में एलोरा की गुफाएं, पचास रुपए के नोट में हम्पी के स्मारक, सौ रुपए के नोट में रानी की बावड़ी, दो सौ में सांची, पांच सौ में लाल किला, दो हजार में मंगल यान, है ना। तो ये कहानी है दोस्तों। और हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करता था लंबे समय के लिए। सभी लोग गुड इवनिंग, क्लास पे ध्यान दो। और विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक दो भाई थे जिन्होंने संगम वंश से शुरुआत की थी विजयनगर साम्राज्य की, हरिहर और बुक्का। जब उत्तर भारत में दिल्ली सल्तनत चल रही थी और तुगलक वंश के शासक मोहम्मद बिन तुगलक का कार्यकाल चल रहा था, तभी दक्षिण भारत में तेरह सौ छत्तीस में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करते हैं। इनके पिता का नाम था संगम और दो भाइयों का नाम क्या था? हरिहर और बुक्का, ठीक है। उनके गुरु का नाम था माधव विद्यारण्य। तो ये वही हम्पी है, ध्यान रखिएगा। आगे देखो आप, अगली जो पहाड़ी है उसका नाम हो जाएगा ब्रह्मगिरी, ठीक है, ब्रह्मगिरी पहाड़ी। ये है ब्रह्मगिरी पहाड़ी। और ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलने वाली, ब्रह्मगिरी, ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलने वाली या ब्रह्मगिरी चोटी से निकलने वाली, ब्रह्मगिरी चोटी ही लिख देता हूं मैं, ब्रह्मगिरी चोटी है कर्नाटक में, बाबा बुदन की चोटी कर्नाटक में, कुद्रेमुख भी कर्नाटक में। तो ब्रह्मगिरी चोटी से निकलने वाली नदी का नाम क्या हो जाएगा? kaveri. दक्षिण भारत की एकमात्र ऐसी नदी है, ठीक है, ये डेल्टा बनाती है kaveri पट्टनम के पास, ठीक है, kaveri पट्टनम के समीप ये डेल्टा बनाती है, ध्यान रखिएगा। नदी का नाम है kaveri. दक्षिण भारत की एकमात्र ऐसी नदी है जिसका पानी साल भर बहता रहता है। इस नदी में पानी की मात्रा कम नहीं होती, नदी सूखती नहीं है। बाकी साउथ की जितनी भी नदियां हैं, प्रायद्वीपीय जितनी नदियां हैं, फिर चाहे वो राजस्थान में हो, मध्य प्रदेश में हो, उत्तर प्रदेश में हो, है ना, प्रायद्वीपीय नदियों की बात कर रहा हूं, गंगा की बात नहीं। गंगा उत्तर भारत की नदी है, हिमालय से निकलती है। जो हिमालय से नहीं निकलती है, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां, उनमें पानी की मात्रा कम हो जाती है गर्मी के दिनों में, या वो सूख जाती है। लेकिन kaveri नदी सूखती नहीं है, ये अनवरत साल भर बहती रहती है, क्योंकि इस नदी को दक्षिण पश्चिम मानसून से जून जुलाई में और उत्तर पूर्वी मानसून से दिसंबर जनवरी या जनवरी फरवरी में दो बार पानी मिलता है। ध्यान रखना, one and only perennial river of South India, Kaveri river, दक्षिण भारत की एकमात्र सदाबहार नदी। kaveri देवी का नाम लगता है, ठीक है, तो इसकी सहायक नदियों के नाम भी देवियों के नाम पर होंगे, पवित्र नाम होंगे, ठीक है, पावन नाम होंगे। देखो जैसे इसकी यही ट्रिक है, इसकी सहायक नदियों के नाम देवियों के नाम पर होंगे, पवित्र नाम होंगे, पावन नाम होंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे साउथ की एक देवी है हरंगी, तो हरंगी देवी का नाम है, kaveri की सहायक नदी है। हेमवती देवी का नाम है, kaveri की सहायक नदी है। अर्कावती देवी का नाम है, kaveri की सहायक नदी है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर देखते हैं लक्ष्मण तीर्थ पवित्र नाम है, kaveri की सहायक नदी है, लक्ष्मण तीर्थ। लोक पाविनी पावन नाम है, पवित्र नाम है, kaveri की सहायक नदी है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर एक और छोटी सी नदी है शिमशा, ऐसे लिखते हैं वैसे तो इसको, ये भी किसकी सहायक नदी है? kaveri की। शिमशा देवी का नाम है शिमशा, ठीक है, बोलने भी अजीब लगता है। भवानी देवी का नाम है, kaveri की सहायक नदी है, ठीक है। तो ये सब kaveri की सहायक नदियां हैं जो देवियों के नाम पर या पवित्र नाम है, ये सारे के सारे kaveri की सहायक नदियां हैं। बताओ समझ में आ रहा है? तो हमने यहां पर देखा दोस्तों, टारगेट हमारा क्या था? महानदी, गोदावरी, कृष्णा, kaveri, इनकी सहायक नदियां पढ़ना था। तो महानदी की सहायक में हमने क्या देखा, याद करो, देवों में देव महादेव, नदियों में नदी महानदी। तो महानदी की सहायक शिवनाथ, हसदेव, मंद, ईब, जोंक, ओंग, तेल, ठीक है। फिर यहां पर हमने देखा गोदावरी की सहायक नदी, सब में रा आएगा, पूर्णा, वर्धा, दोनों में रा आया, लेकिन वेनगंगा पेनगंगा में रा नहीं आया। तो भैया वेनगंगा पेनगंगा किसकी सहायक होंगी? दक्षिण की गंगा की।
जो कि गोदावरी है, ठीक है। फिर इंद्रावती मेरा आ गया, इंद्रावती पर चित्रकूट वाटरफॉल है, भारत का न्याग्रा बोलते हैं उसको। चित्रकूट जलप्रपात को क्या बोलते हैं? भारत का न्याग्रा, ठीक है। न्याग्रा वैसे कनाडा यूएसए की बॉर्डर पे है। सबरी, ये भी गोदावरी की सहायक नदी। प्रवरा, मंजीरा, मन्यार सब में रहा रहा है, तो ये गोदावरी की ही सहायक नदी होगी। निजाम सागर झील मंजीरा पर है। जब भीम के साथ कोई नहीं था तो कौन था? कृष्णा। कृष्णा नाम की मौसी कहाँ रहती है? हैदराबाद में। मौसी मतलब मूसी, और मूसी नदी पर हुसैन सागर झील है। फिर दो बहनें थीं, प्रभा और सुभद्रा, प्रभा और सुभद्रा। तो प्रभा से घाट प्रभा, ठीक है, माल प्रभा, और सुभद्रा से तुंगभद्रा। तो ये सब कृष्णा की सहायक नदियां थी। फिर कावेरी की सहायक नदियों में सब देवियों के नाम पर हरंगी, शिमशा, हेमवती, अर्कावती, ठीक है, पवित्र नाम लक्ष्मण तीर्थ, लोक पाविनी और भवानी। तो ये सब दोस्तों कावेरी की सहायक नदियां। इतना हमको आज पढ़ना था। अरब सागर में मिलने वाली नदियां वो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो क्लास को लाइक करिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत। बोलो भारत माता की जय। शुभ रात्रि।